देख कर भी क्यों पूछते हो मेरे हालत की दास्तां? अरे देख कर क्यों भी पूछते हो मेरे हालत की दास्तां? दर्द वो क्या जाने जो कभी अपनों से दूर न हुआ। सच है, ये कहानी मैं ऐसे बताने जा रहा हूँ आपको। कहानी नहीं, रियल घटना है, जैसा कि नहीं आ, मैं इसलिए नहीं बताने जा रहा हूँ कि ये एक घटना है या कुछ है। मैं हकीकत में उस बात को बताना चाहता हूँ कि सच में रियल में कैसे होता है। जैसा आप देख रहे हो ना, आंसू, क्योंकि दर्द, आंसू, प्यार, रिश्ते, अपनापन, ये सब, ये कहने के लिए एक लफ्ज़ छोटे से लगते हैं, किंतु अगर रियल में देखा जाए, जब अपने लाइफ में कोई घटना घटती है तो हकीकत में उसका मतलब हंड्रेड परसेंट उसका एहसास होता है, या कोई अपनों के साथ हो। तो बस बिल्कुल यूं ही उसके साथ में हम आज इस पर एनालिसिस करेंगे और कम समय में ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा। और आप नए हैं तो आप इसे लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। आज मैं आपको इसकी पूरी कहानी बताने, ये कहानी आपको बता रहा हूँ, मतलब एक घटना है। हम सिर्फ इस पर इसलिए बताने जा रहे हैं कि इसका असर क्या होता है एक इंसान के अपने जीवन की, अपने उस जहाँ पे उसका जन्म हुआ, जहाँ पर उसके बच्चे हुए, जहाँ पे उसकी शादी हुई, या जहाँ पे उसके परिवार के लोग जुड़े, जहाँ पे उसके हज़ारों रिश्ते जुड़े, उससे बिछड़ने का एहसास क्या होता है। जब इंसान एक छोटी सी बात के लिए या छोटे से अपने रिश्तों के लिए दर्द होता है, तड़पता है, ज़िंदगियाँ लुटा देता है, मरने के लिए तैयार होता है, फिर जब इंसान की सारी एक ज़िंदगी या भविष्य की सारी कल्पनाएं या बीते हुए समय और लम्हे जुड़े हों, फिर उससे बिछड़ने का गम क्या होता है। तो बने रहिए आप और देखते हैं इसके साथ में क्या है इंटरेस्टिंग कहानी। बिल्कुल आपको मज़ा आएगा। बस आप लोग, क्योंकि मैं इसमें कुछ ऐसा नहीं, मैं एक रिश्ते से मतलब एक रिलेशन से जोड़ के मैं देखना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ आपको कि सच में एहसास कैसा होता है और क्या अपनेपन, अपना क्या होता है, पराया क्या होता है। और इसको मैं इंटरलिंक करूँगा अपने आज़ादी के पह, पहले वाले से या आज़ादी के बाद में या गुलामी वाले शासन से कितना फ़र्क है, देखना। तो मैं आज बात करता हूँ, जैसा कि आप ये देख रहे हो, तो मैं यहाँ से चलता हूँ। जैसे यहाँ पर ये देख रहे हो आप लोग, यहाँ पर एक एक इमेज लगी होगी, आपको दिख रही होगी, लेकिन ये इमेज सिर्फ देखने के लिए इतनी लग रही है, सिर्फ इमेज, क्योंकि ये कहानी है उत्तराखंड की, जहाँ पर जोगी मठ, आपने सुना होगा, काफ़ी आजकल चर्चा में रह रहा है। किंतु ये आज ऐसी कहानी नहीं है। आप लोगों ने अभी तक सुना होगा कि हम ऐसा क्यों, मतलब ज़्यादातर जो पढ़ते होंगे या नहीं पढ़ते हैं, उनको लगता होगा कि आज दिन पर दिन ये तापमान इतना क्यों बढ़ रहा है। आप लोगों ने एहसास किया होगा, ऐसा नहीं है गर्मियों के दिन में सभी लोग कहते हैं, बेशक ही मतलब जिसका कोई इससे रिलेटेड नहीं होता, मतलब नहीं होता, उन लोगों को लगता है, लेकिन फिर भी हमें नहीं लगता। हम देखते हैं कई लोग कहते हैं कि यार पता नहीं क्या हुआ, इतनी गर्मी क्यों हो गई, है ना, इतनी गर्म बढ़ गई, क्या इतनी गर्मी कैसे बढ़ गई ना। कहते हैं पहले पहले इतनी गर्मी नहीं होती थी, आज इतनी गर्मी क्यों है। आपको सभी को लगती होगी ना गर्मी इतनी ज़्यादा क्यों बढ़ गई है। तो मैं आज आपको बताता हूँ ये सब क्या है, जलवायु परिवर्तन का असर हो रहा है, जलवायु परिवर्तन का असर हो रहा है, जिसे इंसान, सिर्फ इंसान अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हर हद तक अपने गुजर जाता है और वो सब करने लगता है जो प्रकृति के खिलाफ होता है। तो इसका प्रभाव ये हो रहा है। जलवायु परिवर्तन क्या है, मैं ज़रा आपको एक शॉर्ट फॉर्म में बता देता हूँ जलवायु परिवर्तन क्या है। और ये जीवन में एक जगह की बात नहीं, सिर्फ एक प्लेस की बात नहीं, ये हर जगह लगभग परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। आखिर ये क्या है परिवर्तन, मैं फिर इसके मुद्दे की बात बताता हूँ। ये जोगी मठ, पहली बात बताऊँ, उत्तराखंड में एक जोगी मठ है, स्थान है, जहाँ पर आज काफ़ी दिनों से, आज काफ़ी दिनों से वहाँ पर क्या हो रहा है, वहाँ पर दरारें पड़ रही। जो जोगी मठ था वहाँ पर एक डीह नुमा था, मतलब एक जैसे हम कहें कि अगर एक पठार नुमा जैसे कि एक जगह होती थी जहाँ ऊंचाई पे होते नहीं, तो वहाँ पर सभी लोग घर बने थे, बिल्डिंगें बनी थी और होटल भी थे, तो एक स्थान था। तो वहाँ पर अचानक लंबे समय से, मतलब अगर कहें तो एक साल की बात या कुछ उससे पहले, क्योंकि जिस हिसाब से न्यूज़ आती है तो वहाँ की समस्या लंबे समय से होंगी। तो मैं आपको पहले एक दिखा देता हूँ, ये देखना, ये यहाँ पर देखना कि घरों में दरारें पड़ रही हैं, घरों में दरारें पड़ रही हैं और ये घर क्रैक हो रहे हैं। यहाँ पर घर क्या हो रहे हैं, क्रैक हो रहे हैं, सारे के सारे घर ये क्रैक हो रहे हैं, टूट रहे हैं। वहाँ पर ऐसा क्या अचानक हुआ होगा कि वहाँ पर घर क्रैक हो रहे हैं? बताना वहाँ के लोगों को, जैसे मतलब अगर रिसर्चों के आधार पर जैसे जानकारी आने के हिसाब से बताते हैं कि यहाँ पर पानी, पानी जब बारिश हुई थी, बारिश होने के बाद में पानी काफ़ी बारिश हुई तो जल कटा हुआ होगा साइड में, उसके जैसे गलियाँ होती इधर से, जैसे ये पठार मानते हैं, तो जैसे यहाँ से पानी कटेगा, यहाँ से पानी कटेगा, इसमें से गलियाँ हैं या कुछ है, तो ये पानी कट के साइड में जाता होगा, इधर साइड में ये नदी बह रही, इधर बह रही, इधर बह रही, तो इसका मिट्टी कट रही होगी, तो उसके कारण ये धंस रहा। अब इसको अभी क्लियर नहीं है कि इसमें क्या रीज़न आया है, कैसे क्या हो रहा है, लेकिन ये घट रही है, उसके कारण क्या बिल्डिंगें क्रैक हो रही हैं। हालांकि हालांकि जहाँ पर घर क्रैक हो रहे हैं वहाँ तो ऐसा मतलब कुछ भी नहीं है, अभी काफ़ी दूरी है, वहाँ पर कुछ नहीं हो रहा, लेकिन साइड में जो उसका इरोजन है, इरोजन इरोजन है वो साइड में हो रहा है, जैसे ऐसे ही पठार है, लेकिन इसके साइड में ये चीज़ें घट रही हैं, लेकिन बिल्डिंगें यहाँ पर क्रैक हो रही हैं। तो इस कारण लोगों के क्या बेचारों के घर अपने घरों से दूर जाना पड़ रहा है, जिनको जिनकी सारी जीवन की आशाएँ जुड़ी थी, जिनकी उम्मीदें जुड़ी थी, जिनकी और जिनके सपने जुड़े थे एक घर से। दर्द तब होता है जब इंसान सोचता है कि आने वाले समय में कुछ लोग ऐसे होंगे जिनकी शादियाँ हुई होंगी, शादियाँ हुई होंगी एक दो साल छः महीने कुछ भी, वो सोचते हैं उनकी कुछ उम्मीदें होंगी, बच्चे होंगे, पढ़ाएँगे, अपना ये घर बनाएँगे, वो बनाएँगे। क्योंकि एक इंसान मुश्किल से अपने जीवन को संवार पाता है, क्योंकि आजकल जिस हिसाब से भारत में हम, हमारे देश में रोज़गार की समस्या है, उसको लेकर और महँगाई भी इतनी बढ़ रही है, उसको लेकर एक सिंपल इंसान क्या करेगा बेचारा, जो अपना जीवन यापन सिर्फ अपने जीवन यापन के लिए वो मजदूरी कर रहा है। उसका घर अगर उसने बनाया था, अगर उसका घर क्रैक हो गया और फिर भी हम बना भी लेते हैं, लेकिन वो कहाँ जाएगा? उसको जो उसकी वहाँ पे यादें थी, जो उसके परिवार के रिश्तेदार थे, जो वहाँ पे सारी दुनिया से उसके नाते थे, नाता था, वो उसका टूट जाएगा, टूट रहा है। तो ये समस्याएँ बनी हुई हैं। अब हम आपको ये बताने वाले, खैर ये तो बातें आपको पता ही होंगी। तो वहाँ पर घर क्रैक हो रहे हैं, मैं आपको और इमेज दिखा देता हूँ। ये देखना, बिल्डिंगों की हालत ख़राब होकर रखी है। यहाँ पर बिल्डिंगें ऐसे टूट रही हैं, बिल्डिंगें टूट रही हैं, रो लोग अपने घरों से जा रहे हैं, लोगों के दर्द इतने हैं कि मतलब रो रहे हैं। अब बताया जा रहा है कि वहाँ पर जो बारिश हो रही थी उसके बाद में दीवारें फाड़ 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 के बाहर पानी आ रहा था, बाहर निकल रहा था, इसके अंदर आ रहा था। ये बिल्डिंगें टूट रही हैं अपने आप, देख रहे हो कैसे तड़क रही हैं, चिटक रही हैं। तो लोगों के अंदर डर भी था कि पता नहीं क्या होगा, ऐसा ना ऊपर गिर जाए। हालांकि बताया जा रहा है कि काफ़ी समय से हम प्रशासन से कांटेक्ट में थे, लेकिन अभी तक कुछ ऐसा हुआ नहीं था। लेकिन अब इस समय वहाँ पर मंत्री भी गए, उपमुख्यमंत्री भी गए, प्रशासन भी गया। वहाँ पर जो घर क्रैक थे, जो घर क्रैक थे उन पर क्रॉस लगा दिया गया है रेड कलर से, ताकि वहाँ पर कोई जाए नहीं। उनको एक होटल था, जो पर्यटन विभाग का जो होटल था, पर्यटन विभाग का जो होटल था, वहाँ पर उन लोगों को शिफ्ट किया जा रहा है। हालांकि बताया जा रहा है कि वहाँ पर जो जानवर थे उन लोगों को भी वहाँ पर वहीं पर हैं, लेकिन वहाँ से वो लोग जानवरों को अपनी देखभाल कर रहे हैं। हालांकि वहाँ पर प्रशासन ने कहा है कि हम वहाँ पर एक गौशाला बनाने वाले हैं। अब ये जैसे हम आंटी जी को देख रहे हो, इनके ये बता रही थी कि एक्चुअली ऐसा था वहाँ पर कि काफ़ी समय से समस्याएं थी, और जब इंसान अपना घर छोड़ता है ना, जब एक रिश्ता टूटता तो दिल यही करता है काश मैं इसके साथ जीवन भर रहूँ या इसके साथ रहूँ, कोई छोड़ के जाए ना। लेकिन घर जब टूटता है, वहाँ पड़ोस अड़ोस पड़ोस के लोग, अपने पराये रिश्तेदार, सगे संबंधी सब छूटते हैं। कितना दर्द होता होगा, कितना एहसास होता होगा, कितनी तकलीफ़ होती होगी। जानवर, बच्चे, पढ़ाई, बच्चों की शिक्षा, एजुकेशन, रोज़गार, सब कुछ चौपट हो गया। हालांकि खुशी की बात यह है कि आज हमारे देश में लोकतंत्र, अगर औपनिवेशिक देश से कल्पना करें तो उससे कितना प्रभाव। हमारे जब औपनिवेश, जब हम गुलाम थे तब हमारे देश में फसलों का कितना लिया जाता था, इक्यासी इक्यासी, अस्सी अस्सी परसेंट, तीस तीस परसेंट वहाँ पर टैक्स पड़ता था, किसानों से लिया जाता था, उनसे कर वसूला जाता था। उनकी फ़सल अगर चौपट हो गई, जैसे यहाँ पर अब आई, यहाँ पर इतना ज़्यादा समस्या आ रही तो प्रशासन वहाँ पर उनके लिए व्यवस्था कर रहा है, रोज़गार कर रहा है, सिक्योरिटी की संबंधित सभी व्यवस्थाओं को उपलब्ध करा रहा है। लेकिन वहाँ पर उनसे कोई मतलब नहीं था, फिर भी उनसे टैक्स वसूला जाता था प्रॉपर। जब बताओ जिसके पास उसकी फ़सल चौपट हो गई, उसके घर में खाने को ना हो, और उनसे अंग्रेज़ी शासन उनसे टैक्स वसूलती थी, कर वसूलती थी, तो वो बेचारे जब घर में खाने को नहीं है, अगर उसके घर में खाना नहीं खाने के लिए तो बेचारा कर कहाँ से देगा। उनकी ज़मीनें जब्त कर ली जाती थी उनसे, वो बेचारे अपने घर छोड़कर इधर उधर चले जाते थे। और रोज़गार कैसा था, रोज़गार तो पता था, जो इंसान खेती पर थे तो मजदूरी गुलामी के जैसे उनकी पूरी जीवन ग्रसितता हो जाती थी। फिर भी आज हम खुश हैं इसलिए कि हमारे लोकतंत्र में जहाँ हम अपनी बातें रखने का, अपने विचार रखने का, अपने अधिकार को लेकर, अपनी समस्याओं को लेकर हम बता सकते हैं। हमारे सामने प्रशासन भले ही सब देर से सॉल्व हों, लेकिन फिर भी हमारी समस्याओं को हमें सहारा देने के लिए तो आता है, हमें सहारा तो देता है। हमें ये तो नहीं रोना पड़ता कि हम मानव जीवन में क्यों जन्म लिया, हम मानव ही क्यों बने, हम इस घर में क्यों आए, या हम इस देश में क्यों आए, धरती पर क्यों आए। कम से कम हमें ये तो दुख नहीं होता। प्राकृतिक समस्याएँ हैं वो तो एक सार्वभौमिक हैं, वो तो चलती रहती हैं, लेकिन दुख तब नहीं होता जब कोई साथ में सहारा देने वाला होता है। यदि माता पिता साथ में होते हैं ना, तो बच्चा कहीं भी जाके कोई भी समस्या आ जाए, कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम हो, बेचारा परेशान हो, उसका जीवन और मरण का समस्या अगर टाइम आ जाए, तो फिर भी एक बार अगर घर से फैमिली वालों से अपने बात कर लेता है तो उसको आस्था मिल जाती है। मम्मी कहती है कोई बात नहीं बेटा, टेंशन मत लो, ये तो सिंपल बात है, और उसका जीवन हरा भरा हो जाता है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि रिश्तों में रिश्तों में समस्याएँ अगर आती हैं तो या कोई चीज़ बिछड़ता है अपने आप से तो दर्द बहुत होता है, समस्याएँ होती हैं, लेकिन समस्या के साथ साथ में मानव होने के नाते, हमारे अपने लोकतंत्र होने के नाते अपनों का एहसास, वैसे देश की समस्याओं के साथ हमारा प्रशासन है, हमारी सरकार है, हमारा लोकतंत्र है। हमें गर्व करना चाहिए कम से कम, भले ही देखो इतनी बड़ी देश है, इतना बड़ा देश है, इतनी बड़ी समस्या है, राजनीति पॉलिटिक्स सब कुछ है, लेकिन फिर भी हमें आस्था है कि यदि हाँ कम से कम हम दबे तो कम से कम कोई ना कोई हमें बचाने तो आएगा। तो इसीलिए हमें लगा कि मतलब वास्तविक में थोड़ी इस पर हम चर्चा करें, आप लोगों से बात करें। तो प्लीज़ आप लोग बताना कमेंट बॉक्स में कैसा रहा। आप लोग न्यूज़ में जाकर सर्च कर सकते हैं जो जोगीमठ, जिसमें अभी तक हम आपको बताने वाले हैं कि सात छः सौ अठहत्तर, छः सौ, छः सौ अठहत्तर जो हैं, छः सौ अठहत्तर घरों और मठों को सॉरी क्या बोलते हैं, होटलों को, इसमें दो होटल हैं होटल हैं, दो होटल हैं और छः सौ अठहत्तर टोटल सरकार ने क्रॉस लगा दिया कि वहाँ पर सबको जाना बंद है, प्रतिबंध है, वहाँ पर कोई नहीं जा सकता, इतना ज़्यादा नुकसान हो चुका है। सरकार ने आस्था दी है कि हम जल्द से जल्द ही समस्याओं का समाधान देंगे। तो फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। आप बताना कि वास्तविक में हमारा औपनिवेशिक शासन से और वर्तमान सरकार में लोकतंत्र में हमारे अपने स्वतंत्रता में कितना अंतर है। प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आप लोगों को कितना अंतर लगता है। थैंक यू, फिर मिलेंगे और शेयर और सब्सक्राइब।